Welcome dear students. Today our topic is structure of an atom, यानी एटम की साख्त। ये नाइन क्लास केमिस्ट्री का चैप्टर नंबर टू स्टार्ट करेंगे स्टूडेंट्स आज। इसमें हम पढ़ेंगे कि एटम है क्या, उसकी स्ट्रक्चर कैसी है, उसमें कौन कौन से चीज़ें हैं। पहले स्टूडेंट्स इंट्रोडक्शन यानी तारुफ। The composition of matter, मादे का तनासुब, is always a mystery, हमेशा से एक पहेली रही है टू साइंटिस्ट, साइंसदानों के लिए। मतलब साइंसदान जितना भी एटम के बारे में दरियाफ़्त करने की कोशिश करते हैं वो उतना ही उसमें मज़ीद उलझते जाते हैं, क्योंकि ये ऐसी मिस्ट्री है जो अभी तक सॉल्व नहीं हो सकी। जितने पार्टिकल्स वो दरियाफ़्त करते हैं वो उतना ही उसमें मज़ीद पेचीदा होता है। पहले साइंटिस्ट ने ये डिस्कवर किया स्टूडेंट्स कि मैटर बना है किससे, एटम से। उन्होंने कहा कि बस मैटर एटम से बना है, एटम आपके पास जो है ये फंडामेंटल पार्टिकल है, फंडामेंटल आपके पास एटम है। लेकिन फिर बाद में उन्होंने ये डिस्कवर किया कि नहीं, एटम भी पार्टिकल से बना है, जिसको हमने इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन्स एंड न्यूट्रॉन्स का नाम दिया। फिर बाद में उन्होंने मज़ीद डिस्कवरी की तो उन्हें पता लगा कि नहीं, एटम भी आपके पास जो है ये इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन ये भी किसी चीज़ से मिलकर बने हैं। तो ये एक हमेशा से एक मिस्ट्री रही साइंटिस्ट के लिए और इसमें ये नए नए खोज करते जाते हैं। मैनी फिलोसोफर एंड साइंटिस्ट, कई फ़लसफ़ीदान और साइंसदान वर्क फॉर सेंचुरीज, उन्होंने सदियों तक काम किया टू सॉल्व this mystery, इस पहेली को हल करने के लिए। मतलब ये नहीं कि एक दो दिन या दो तीन साल नहीं, बल्कि सदियों तक इस पर साइंटिस्ट ने मुख्तलिफ़ दौर में मुख्तलिफ़ काम किए इस पर, ताकि इसको जान सकें, इसकी मिस्ट्री को जान सकें। अब Greek philosopher Democritus forty four sixty three seventy B C, एक यूनानी फ़लसफ़ी जिसको डेमोक्रेटस कहते हैं, 460 बीसी से 360 बीसी तक, मतलब 460 बीसी उनकी तारीख़ पैदाइश एंड 370 उनकी तारीख़ वफ़ात। अब बीसी स्टूडेंट आपको पता है बीसी मीन बिफोर क्रिस्ट, यानी ईसा अलैहिस्सलाम के आसमान उठाए जाने से पहले की जो तारीख़ है। तो आप देख सकते हैं स्टूडेंट, यहाँ पहले 400 आया, बाद में 300, यानी ये तारीख़ आपके पास कम होती जा रही है कि भाई जब ईसा अलैहिस्सलाम को आसमानों पर उठाने के लिए 460 साल रहते थे उस वक्त इनकी पैदाइश हुई, और जब <clears throat> sorry 370 साल रहते थे तब उनकी वफ़ात हुई। फॉर the first time, पहली दफ़ा सजेस्टेड ये बताया that all matter can be ultimately broken down into tiny particle, कि तमाम मादे को हम आखिरकार तोड़ सकते हैं छोटे छोटे ज़र्रात में, that can not be further divided, और ये जो ज़र्रात हैं ये मज़ीद तक़सीम नहीं हो सकते। मतलब वो पहली दफ़ा डेमोक्रेटस वो साइंटिस्ट थे जिन्होंने ये बताया कि तमाम मादा किससे बना है स्टूडेंट्स, छोटे छोटे पार्टिकल से, जो कि मज़ीद तक़सीम नहीं हो सकते। These particle were name atoms, और इन ज़र्रात को उन्होंने एटम का नाम दिया।
From the Greek word atoms means indivisible और ये यूनानी ज़बान के लफ्ज़ एटम से निकला है, इसका मतलब है नाकाबिल तकसीम। स्टूडेंट्स, ये आप याद रखें कि भाई ये पहली दफ़ा ये एटम का लफ्ज़ किसने इस्तेमाल किया? डेमोक्रिटस ने, क्योंकि अक्सर एमसीक्यूज़ में पूछा जाता है। इन दिस यूनिट, इस सबक में यू विल लर्न, आप पढ़ेंगे about the development of the atomic model, atom model के बनने के बारे में, एंड कॉन्सेप्ट्स और नज़रियात लाइक जैसा कि आइसोटॉप्स, हमजा एंड इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन और इलेक्ट्रॉनों की तरतीब इन डिटेल तफसील से। मतलब इसमें हम इस चैप्टर में हम पूरे एटम के बारे में डिटेल से पढ़ेंगे कि एटम क्या है, इसका मॉडल क्या है, इसकी कॉन्फ़िगरेशन क्या है, इसका आइसोटॉप्स क्या है। अब यहाँ पर स्टूडेंट्स पहला आपके पास है theories and experiment related to atomic structure, मतलब वो नज़रियात और वो तजुर्बात जो ताल्लुक़ रखते हैं एटम की साख्त से, कि किस किस साइंटिस्ट ने किस किस वक्त में एटम के बारे में क्या क्या नज़रियात पेश किए और क्या क्या तजुर्बात किए। ऑल्दो अगरचे the word atom was used in 400 BC, अगरचे एटम का जो लफ्ज़ है पहली दफ़ा 400 बीसी में इस्तेमाल हुआ, जिसे आपने ऊपर पढ़ा कि भाई डेमोक्रिटस ने 460 में इसको इस्तेमाल किया था। हाउएवर जबकि no further work was done until nineteen century, लेकिन उसके बाद फिर 19वीं सदी तक इस पर मज़ीद कोई काम नहीं हुआ। It was John Dalton, ये जॉन डाल्टन थे, एन इंग्लिश स्कूल टीचर, एक अंग्रेज़ स्कूल के teacher, who after series of experiment, जिन्होंने कई तजुर्बात करने के बाद कंक्लूडेड, यह नतीजा निकाला that all matter must be composed of tiny particle, कि तमाम मादे जो हैं वो बने हैं छोटे ज़र्रात से। मतलब इसने भी डेमोक्रिटस की बात को ही दोहराया कि भाई एटम मैटर किससे बना है, ये छोटे छोटे पार्टिकल से बना है, which are like solid balls, जो कि एक ठोस बॉल की तरह है, and can not be further divided, और ये मज़ीद एटम तकसीम नहीं हो सकता। ही कॉल्ड देम एटम, उसने इसको एटम का नाम दिया। मतलब वही थ्योरी जो डेमोक्रिटस ने पेश की थी नाइनटीन सेंचुरी में, वही बात जॉन डाल्टन ने भी दोबारा दोहराई। He presented his theory under a title, और उसने पेश की अपनी इस थ्योरी को एक टाइटल के एक टाइटल के नाम से। इसका नाम था a new system of chemical philosophy, कि एक नया निज़ाम कीमियाई फ़लसफ़े में। द मेन पॉस्टुलेट्स, बुनियादी शराइत या बुनियादी नुकात भी कह सकते हैं इसको आप, पॉस्टुलेट्स नुकात या शराइत of Dalton atomic theory, Dalton की एटॉमिक थ्योरी जो उसने 1808 में दी थी, आर एज फॉलोज, नीचे दी गई है। स्टूडेंट्स ये डेट आप याद रखिएगा क्योंकि अक्सर एमसीक्यूज में ये पूछा जाता है कि आपके पास कौन सी डेट थी वो, तो ये डेट क्या थी आपके पास स्टूडेंट्स, ये 1808। यहाँ पर डाल्टन ने अपनी थ्योरी पेश की थी a new system of chemical philosophy के नाम से।
उसके जो बुनियादी आपके पास पॉस्टुलेट है वो number one, matter is composed of very small particle called atom, कि मादा बना है बहुत छोटे ज़र्रात है, इसको हम क्या कहते हैं? एटम कहते हैं। दूसरा पॉइंट इसका था atom is an indivisible particle, कि एटम नाकाबिल तकसीम ज़र्रा है, कि इसको हम मज़ीद तकसीम नहीं कर सकते। Number three, atom can neither be created nor destroy, कि भाई ना एटम को हम बना सकते हैं ना हम इसको डिस्ट्रॉय कर सकते हैं, क्योंकि पैदा करना और फना करना सिर्फ और सिर्फ ये एक वाहदा ला शरीक अल्लाह की ज़ात का काम है। Fourth number, atom of particular element, atom एक ख़ास अंसर के आर आइडेंटिकल इन साइज़, ये मुशाबहत रखते हैं या एक जैसे होते हैं, इन साइज़ साइज़ में, शेप शक्ल में, मास कमियत में, and also in other properties और इसी तरह दूसरी खसूसियात में। मतलब अगर हाइड्रोजन आपके पास ज़मीन में है तो उसकी जो प्रॉपर्टीज़ यहाँ होगी वही प्रॉपर्टीज़ आपके पास सन में जो हाइड्रोजन है उसके अंदर भी वही प्रॉपर्टीज़ वही साइज़ पाया जाएगा, अगर एक जैसा एलिमेंट है। Number five, sorry, atom of different element, atom मुख्तलिफ अनासर के आर डिफरेंट, वो मुख्तलिफ होंगे इन their properties अपने साथ के लिहाज से, यानी कार्बन और हाइड्रोजन ये एक दूसरे से क्या होंगे? मुख्तलिफ होंगे। अगर एक जैसे एटम हैं तो वो कहीं पर भी कायनात में पाए जाएं उनकी साइज़ उनका कंपोजिशन सेम होगा, लेकिन अगर डिफरेंट है ऑब्वियसली वो मुख्तलिफ होंगे एक दूसरे से। Number six, atom combine with each other in small whole number ratio, atom मिलते हैं एक दूसरे के साथ छोटे तनासुब से, छोटे तादाद के तनासुब से, मतलब या वो एटम लेंगे या वो एटम देंगे या इलेक्ट्रॉन लेंगे इलेक्ट्रॉन देंगे, ये तनासुब से वो एक दूसरे के साथ मिलते हैं। Number seven, all chemical reactions, तमाम जो कीमियाई अमल हैं आर ड्यू टू कम्बिनेशन और सेपरेशन ऑफ एटम, वो या तो एटम के मिलने की वजह से है या एटम के अलग होने की वजह से है। यहाँ पर आपको स्टूडेंट्स ये स्ट्रक्चर भी दिखाई गई है कि Dalton ने जो आपके पास मॉडल दिया था एटम का वो ऐसा था आपके पास, नहीं। तो आज हमने पढ़ा स्टूडेंट्स कि एटम क्या है, तो एटम एक नॉन इंडिविजुअल पार्टिकल है। पहली दफ़ा एटम का लफ्ज़ किसने इस्तेमाल किया? ग्रीक फिलोसोफर थे डेमोक्रिटस, उन्होंने इस्तेमाल किया था। उन्होंने क्या कहा था? उन्होंने ये कहा था कि मैटर जो है वो छोटे छोटे पार्टिकल से बना है जो कि मज़ीद तकसीम नहीं होते, और उन्होंने इन पार्टिकल को एटम का नाम दिया। फिर नाइनटीन सेंचुरी तक इसमें कोई भी काम नहीं हुआ। फिर नाइनटीन सेंचुरी में एक इंग्लिश टीचर थे स्कूल के, जॉन Dalton, उन्होंने मज़ीद इस पर काम शुरू किया। कई तजुर्बात करने के बाद उन्होंने ये बात कही जो डेमोक्रिटस ने कही थी कि वह मैटर किससे बना है, ये छोटे छोटे पार्टिकल से बना है, उसको हम एटम कहते हैं। उन्होंने मज़ीद आपके पॉस्टुलेट यहाँ पर दिए, जिसका नंबर वन कि भाई एटम मैटर बना है छोटे छोटे ज़र्रात से, जिसको हम एटम का नाम देते हैं। एटम नाकाबिल तकसीम ज़र्रा है, एटम को नाम बना सकते हैं, नाम उसको डिस्ट्रॉय कर सकते हैं। एटम क्या है, एक ख़ास जो आंसर होगा वो साइज़ में भी सेम होगा, शेप और मास में भी सेम होगा, और डिफरेंट होगा तो ज़ाहिर है स्टूडेंट वो डिफरेंट होगा। एटम मिलते हैं एक दूसरे के साथ एक ख़ास तनासुब से, और तमाम केमिकल रिएक्शन जो होते हैं वो किस लिए होते हैं स्टूडेंट? तो वो या एटम को कंबाइन करने के लिए या एटम को सेपरेट करने के लिए। तो नेक्स्ट लेक्चर में इंशाल्लाह फिर हम इसको आगे कंटिन्यू करेंगे स्टूडेंट्स। होप आप, आपको आज का लेक्चर समझ में आ गया होगा। कोई बात समझ में ना आई हो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, दुआ में ज़रूर याद।